हेलो दोस्तों, नमस्कार करता हूं। मैं हूं सागर और फिर से आप सबों को अपने इस सागर टेक यूट्यूब चैनल में मैं फिर से आप सबों को स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है, ये टॉपिक है कि बवाल मचाने के लिए एक फ़ोन लॉन्च हो रहा है जो सबसे अधिक बैटरी बैकअप देने का दावा करती है और आज हम लोग उसी फ़ोन के बारे में जानने का कोशिश करेंगे। पूरी डिटेल्स जानकारी हम लोग यहाँ पे लेंगे। तो वीडियो में, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो क्या होगा, आपको बेहतर तरीके से आप समझ पाएंगे कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। और अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अब बात करते हैं थोड़ा सा कि ऐसा कौन सा स्मार्टफोन है जो तगड़ी बैटरी वाला बैटरी ले करके हमारे बीच में आ रहा है। तो ये है हमारा Xiaomi का फ़ोन, जिसको Redmi भी बोलते हैं हम लोग। तो Redmi 11, Redmi 11 जो है वो डेट कंफर्म हो गया है कि कब तक वो लॉन्च होने वाला है। और इसका जो लॉन्चिंग डेट होने वाला है, ये लॉन्चिंग डेट होने वाला है आपका 28 अक्टूबर को शाम 7 बजे। जी हाँ, जो आधिकारिक पुष्टि की गई है वो यही है। अभी हम लोग थोड़ा सा फ़ोन के बारे में जान लेते हैं कि फ़ोन 28 अक्टूबर को तो आ रहा है, लेकिन क्या उस फ़ोन को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले बता दें कि Redmi का जो ऑडियो जैक है, आप हमेशा देखते होंगे उसका नीचे में रहता था ऑडियो जैक, लेकिन इस फ़ोन में ऊपर कोने में ऑडियो जैक दिया हुआ है। और सबसे बड़ी बात है कि जो जानकारी निकल के आ रही है उससे पता चल रहा है एक नया चीज़ इस फ़ोन में इन्वेंट किया गया है, और वो चीज़ें हैं कि आपको फ्रंट कैमरा के साथ फ्लैश मिलने के चांसेस हैं। इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि जो फ्रंट कैमरा होगा उसके साथ फ्लैश लाइट भी, भी होगा, क्योंकि हमेशा हम लोग देखते हैं कि जो फ्लैश लाइट होता है वो कैमरे के पीछे होता है, लेकिन इस बार Redmi ने ऐसा किया है कि जो फ्रंट कैमरा होने वाला है, फ्रंट कैमरे के साथ में आपको फ्लैश भी मिलने वाला है। और ये जो फ़ोन है ये तीन वेरिएंट में लॉन्च होने वाला है, Redmi Note 11 5G, Redmi Note 11 Pro 5G और एक है Redmi Note 11 Pro Plus 5G। ये तीन फ़ोन अभी लिस्ट होने वाला है और उम्मीद है कि ये चाइना में सबसे पहले आपको डिलीवरी किया जाएगा। Redmi Note 11 Pro और Redmi Note 11 Pro Plus, इसमें आपको सिक्स जी बी का रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी का आपको इंटरनल स्टोरेज मिलने वाला है। इसमें आपको जो वेरिएंट मिलने वाला है वो आपको आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी।
इंटरनल स्टोरेज का भी वेरिएंट मिलने वाला है। और एक वेरिएंट और है इसमें जो आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन एम बी इंटरनल स्टोरेज के साथ आपको मिलने वाला है। अब आपको जो भी पसंद हो तीनों वेरिएंट में से six one twenty eight, eight one twenty eight और एट टू फिफ्टी सिक्स जी बी, तो तीनों में से जो भी आपको ज़रूरत हो, जिस चीज़ की ज़रूरत हो, आप उसको ख़रीद सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं 28 अक्टूबर से। और इसकी अगर कलर की बात करें हम लोग, जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि जब फ़ोन लॉन्च होता है तो साथ में कलर भी लॉन्च होता है। तो इसका जो कलर होने वाला है, पहला कलर जो है वो है मिस्टीरियस ब्लैक लैंड, और दूसरा कलर जो होने वाला है वो है सालो ड्रीम गैलेक्सी, और तीसरा कलर जो होने वाला है टाइम किट पर्पल, और जो चौथा कलर होने वाला है वो है मिस्टी फॉरेस्ट। ये चार कलर में फ़ोन उपलब्ध होंगे। अब आप ये दिमाग मत लगाइएगा कि ये कौन कौन सा कलर है, जब लॉन्च होगा तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले ही बताया आपको कि जब फ़ोन लॉन्च होता है उसके साथ कलर भी लॉन्च होते हैं। ये नए नए कलर का नाम भी आपको सुनने के लिए मिलता है और बड़ा मज़ा आता है, फ़ोन के साथ कलर का भी कुछ आ, नाम जानने के लिए मिल जाता है हम लोगों को। अगर कैमरे की बात की जाए थोड़ा सा, तो इसमें 13 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिल जाएगा और 50 मेगापिक्सल का आपको बैक कैमरा मिल जाएगा, रेयर कैमरा मिल जाएगा आपको। और इसमें 5000 एम ए एच का बैटरी आपको मिलेगा जो 33 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। 120 गीगाहर्ट्ज़ OLED आपको स्क्रीन इसमें मिल जाता है। तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा जानकारी। और इसमें एक चीज़ और बता दूं कि इसका जो प्रो प्लस या प्रो जो होने वाला है, जो फ़ोन होने वाला है, उसमें आपको 5000 एम ए एच का ही बैटरी मिलेगा, बट 67 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ वो फ़ोन आपको मिल सकता है। तो ये था आज का जानकारी, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर कोई कमी रहती है हमारे वीडियो में तो कमेंट ज़रूर करें आप लोग, जिससे मैं अपनी कमियों को सुधार सकूं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो थैंक यू दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।